आज मैं प्रिस्या आपके सामने एक टेंगी वीडियो लेकर उपस दूँँ दोस्तों आज की वीडियो ब्रेट बोड पर आदा रहेते हैं आप देख रहे हैं यह सामने ब्रेट बूड है तो सबसे पहले हम जानेंगे इस ब्रेट बोड का उद्देश क्या है फर्पच क्या ह दोस्तों इस ब्रेट बोड का उद्देश है कि इस ब्रेट बोड पर कोई भी लेक्टोनिक सर्किट आप विदाउट सॉल्डरिंग के डिजान कर सकते हैं और उसकी टेस्टिंग कर सकते हैं उसके बाद आप उसको कहें भी प्रिंटेट सर्किट बोड पे PCV पे पर्मनेंट तो इस ब्रेट बोड का जो इस्ट्रक्चर है हम उसके बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले हम इसके आउटर इस्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे आप देख रहे हैं यह इसका आउटर इस्ट्रक्चर है इसको यह चार स्ट्रिप में डिवाइड रहे है स्ट्रिप A और इस्ट्रिप D यह पावर रेल कहलाती है इनले स्ट्रिप ऑर स्ट्रिप C यह सर्क्ट एरिया के लिए यूज़ होती है यह सड्रिपस हैं जिनलगें पर हम इंस पर इस पर इससरी aoachen दलगें स ellion हो जाता है तो स्ट्रिपसरookie इससे हम इसको पावर देते हैं दोस्तों और इसकी जो लंबाई चौड़ाई है वह 5.5 इंटू 17 सेंटीमिटर है और इसकी जो मोटा यह 3.5 सेंटीमिटर है तो चलीए दोस्तों और हम इसकी इंटरनल इस्ट्रक्णकर जानते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया यह जो इसको यह के नाम दिया गया है इसको बूलते हैं इसको C वोलते हैं और इसको D बोलते हैं इसको ग्याह दिखनें एक जैसी है कि मैंने आपको पहले पहले बतायां इनको पाबर ai कहते जो strip A और strip D को power rail काते हैं, इनको हम power rail काते हैं क्योंकि इनसे हम power der distribute करते हैं circuit के लिए, देखिए इसमें जो छोटे-छोटे holes हैं, यहाँ पर design circuit होता है उसको power देते हैं, तो अब इसमें internal structure क्या होता है कि यह जो holes हैं चोटे चोटे यह इंटरनली होरिजोंटली सोट है यान कि अगर आपने यहां पर पावर दिये तो वह पावर यहां से होती हुई होरिजोंटली पावर जो वह यहां तक जाएगी ठीक है अगर आपने यहां पर से पावर दिये तो वह पावर इसी लाइन में सभी होल्स में हो स्ट्रिप A और Strip D की स्ट्रक्चर बिल्कुल समान है अब हम बात करते हैं सरक्ट इरिया की तो सरक्ट इरिया में आप देख रहे हो इत डबल स्ट्रिप है इनकी जो बित है वो पाबर स्ट्रिप से ज़्यादा है इन पर हम basically circuit design करते हैं electronic circuit design करते हैं जैसे आपने register ले लिया transistor ले लिया diode ले लिया इनको हम circuit area हमें लगाते हैं तो देखिए जो power distribution rail है आपकी इसमें जो holes थे वो horizontally short थे यान कि horizontally interconnected है लेकिन जो circuit area हमें है इसमें ये vertically connected है यान कि अगर आप ये जो है ये पांच होल है ये आप इसमें connected है और इनका इस पड़ोस वाली line से कोई relation नहीं है उस तरह से अगर आपने यहां supply दी है तो यहां भी आएगी यहां भी आएगी अब यह सारे जो होल है वो internally connected है internally short है जैसा कि आप फिगर में देख पा रहे हैं तो यह हमारा इसका internal structure हो गया अब देखिए आपने देखा कि distribution line या distribution rail पावर पावरेल और इस circuit area में जो gap कम है लेकिन जो double strip है इनमें यहां पर बहुत ज्यादा है दोस्तों यह जो gap यहां पर बहुत ज्यादा है इसका भी अपना एक reason है यह जो circuit area हो गया यह वाला यह circuit area हो गया यहां पर लेकिन जो हमारी integrated circuits होते हैं इसके अनी हैं पर नहीं लगा सकते हैं अगर हम IC को भी में लगाएंगे तो उसकी जो आमने सामने की पिन यहां सौट हो जायेंग तो इसलिए यह जो गैप है यह आएसीज को लगाने के लिए है यानि कि जो गैप है वो आइसीज के बीच में आ जाएगा मिटल में आ जाएगा जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं लगा कि देखिए यह मेरे पास 555 टाइमर की अगर इस आईसीज को लगा अगर कोई सरकेट डिजान करना है तो आइसीज को हम इस तरह से लगाना होगा तो आपने देखिए यह जो गैप है वो आईसीज के वीज में आ गया दोस्तों इस तरह से हम यह सरक्ट एरिया पर शर्कुट को डिजान करते हैं तो दोस्तों मैं अब आपको त्रक्तिकल करके दिखाऊंगा जो पावर डिस्ट्यूइशन में है जो पावर बीजिफ करेंडन कैसे फिलो होती आहां उसके लिए मैंने एक między लिघ जरी है और यह एक स्विच लगा हुआ है और यह क्नेक्टिंग दीजह अ है WRnea से इसमें पावर कैसे क्रावर कैसे फिलो मैं याप blue दिखाता हूं यह यह लगा दिशक में पुच कर दिया यह और देखिए यहां से मैं इसको supply देता हूँ इसको मैंने आउन कर दिया देखिए आपने LED गलो कर रही है ठीक है अब यह LED आप कहीं भी लगा दीजिए इस लाइन में हर जगह आपको पावर मिलेगी कहीं भी लगा दो देखिए पावर मिल रही है है यहां भी लगा दो पावर निकलना मिल रही है हर जगह पावर अब लेविल रहे है इस तरह से मैंने आपको बताया है कि जो जिद्वावर का कि यहां से यहां तक करेंट पहुंचेगी और इसकी कि यहां तक इसका अचल सनट जैसे से अहम कि केरला श्रक्यट में हम कंपोनेंट हम कैसे लगाते हैं देखिए यह मेरे पास कैपिसिटर है इस कैपिसिटर को मैं आपको लगा के दिखाता हूं देखिए यह मैंने आपको बता है कि इसमें जो सरकुट एरिया है इसमें जो होल है वो वर्टीकली कनेक्टेड है तो हम इसको ऐसे नहीं लगा सकते इस तरह से लगाएंगे, इस तरह से आप connect कर लेंगे इसको, अगर आप इसको इस तरह से लगा देंगे तो यह सोट हो जाएगा, इसको ऐसे न लगा करके इसको इस तरह से लगाएंगे, देखिए इस तरह से, और इसको यहां से power, यहां से columnize power, जै सकते हैं, अगर इसको आप पाबर देना चाहो तो इसको यहां से पाबर दे दो इस तक पाबर पहुंच जाएगी ठीक है इसकी जो structure है बैसे ही इस इस circuit area की structure है इस तरह से आप इसको design कर सकते हैं अब आपको LED लगाने है तो LED कैसे लगाएंगे LED आप लगाएंगे तो इस तरह से लगाएंगे ऐसे आप इसको vertically दो रोड नहीं लगा सकते क्योंकि यह short हो जाएगी क्योंकि यह same potential पा जाएगी इसलिए आप इसको इस यह रीजोंटली ओपेंगे त क्योंकि वर्टिकली your एंट वाटिकली और रेल पर जो टिनी होल्स और भर्टिकली ओपेंd चल्व méthode ए ऐसे आप इसको डिजेन करने चुछए अब मैंने आपको यह गैप बताया था जो डबल इस्ट्रिप है इनके बीच में जो गैप है वो इसलिए है क्योंकि हम यह पर आइसीज जो है हम यही पर लगा सकते हैं क्योंकि ना तो यहां पर हम लगा सकते हैं आइसीज को अगर आइसीज को हम इस ट्रिप लगाएंगे तो लिए इदर दो याले फिन आपस में शॉठ हो जाएगी तो इसलिए जो गैप है वह है आई सिज्राइपश य typical बीच्प मैं यह इस तरह के उता है इसिक लिए कशी अब मैं आपके लिए सिम्पल सरक्ट इस रिजाइन करता हूं उससर ही तो को डिजाइन तो मैंने इनको पावर्स है है यह मैंने पावरयल में दे दिये यह मेरे पास LED यह और LED को मैं यहां connect करता हूं यह मैंने LED को सर्किटेर्यययाम connect कर दिया और यह jumper wire से मैं यहां supply दे रहा हूं यह हमारा पोजिट्व है तो पोजिट्व हमें हमें यहां से मिल रहा है और यह हमारा नेगिटियव है तो वस्मर को अंदर, यह सब सक Наилगे बारी हमें मैं इसमें LED की सीरिज में एक रेजिस्टर लगागे दिखाऊंगा अगर आप रेजिस्टर की सीरिज में लगाएंगे तो इसमें करेंट कम हो जाएगी जैसा कि मैंने पहले वीडियूज में आपको बताया है तो चलिए भी प्रेक्टिकल करके देखते हूं तो देखिए यह LED के सीरिज में मैं आपको एक रेजिस्टर लगा देखाता हूं यह आपके LED एक रेजिस्टर है तो इसके सीरिज में लगाने के लिए मैं इसको यहां से कनेक्ट करता हूं और दूसरा पार्ट इसका रेजिस्टर का यहां पर लगा देता हूं अब यह जंपर वायर के थुरू इसको supply यहां से देता हूं यह positive side connected है अब दूसरा मैं supply इसको यहां से देता हूं जो कि इसका negative side connector है जो मैंने circuit design कर दिया अब मैं इसको on करता हूं देखिए आप LED पहले से कम गिलो कर रही है क्यों गलो कर रही है क्योंकि register लगाने से इसकी current है वो current जो है कम हो गई current को limit कर देता है register दोस्तों मेरी आज की वीडियो कैसे लगी अगर अच्छी लगे तो like करें comment करें और share करें मिलते हैं अगली वीडियो झाल करें मिलते है वीडियो करें मिलते हैं कर रही है hey हम ऐर भीटे मी है करें मिलते है ये इसकी pert Sales झाल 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 झाल